हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ujjwal sharma और आज इस वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन थर्ड का थर्ड और फोर्थ पार्ट। तो फ्रेंड्स, थर्ड पार्ट में एक coach of cricket team buy seven bat, एक क्रिकेट टीम का एक कोच है, वो सात बैट और छः ball for rupees three hundred three thousand eight hundred. Friends, एक क्रिकेट टीम का कोच है, वो सात बॉल, सात बैट और छः बॉल खरीदता है थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ की। Later he buys three bat and five balls for rupees one thousand seven hundred fifty. और बाद में तीन बैट और पाँच बॉल खरीदता है वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी की। तो हमें बताना है cost of each bat and each ball. तो इसका solution करते हैं। Solution, let the cost of one bat, एक बैट का कॉस्ट हम मान लेते हैं x, let the cost of one ball, एक बॉल का कॉस्ट मान लेते हैं वाई। और फर्स्ट कंडीशन के according, according to first condition क्या कहा गया है, कितने बैट खरीदे, सात बैट, सेवन एक्स मान लेंगे, और कितनी बॉल खरीदी, प्लस सिक्स वाई, छः बॉल खरीदी, कितने रुपए की, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड की। ये हमारी होगी फर्स्ट कंडीशन, इसको हम इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे। और सेकंड कंडीशन में क्या है, तीन बैट खरीदे हैं तीन एक्स और पांच बॉल खरीदी हैं पाँच वाई, कितने रुपए की, सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी की। ये होगी हमारी सेकंड इक्वेशन। तो फ्रेंड्स, जैसे हम सोल्व करते हैं इसको सब्सटीट्यूशन मेथड से सोल्व करेंगे। एक थर्ड इक्वेशन बनाएंगे फ्रेंड्स, मैं सेकंड इक्वेशन से बनाऊंगा। Three x equals to seven hundred seventeen hundred fifty minus five y, x equal to seven hundred fifty minus five y divide by three. ये गाइज हमारी आ गई थर्ड इक्वेशन। और इस इक्वेशन को हम फर्स्ट इक्वेशन में पुट करेंगे। Put equation third in equation first. First equation क्या है, seven x plus six y equals to three thousand eight hundred. तो एक्स की वैल्यू पुट करेंगे seven into seventeen thousand fifty minus five y divide by three plus six y equals to three thousand eight hundred. तो फ्रेंड इसका ले लेंगे एलसीएम, इसका एलसीएम ले लेंगे, थ्री एलसीएम आ जाएगा, ये एज इट इज़ उतार लेंगे, फाइव वाई प्लस सिक्स का हो जाएगा एट्टीन वाई इक्वल्स टू, अगर इनका एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड और एलसीएम को कर देंगे नेगलेक्ट। अभी करेंगे सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे सेवनटीन हंड्रेड फिफ्टी से, ये हमारा आ जाएगा twelve thousand two hundred fifty minus, और अभी इसकी मल्टीप्लाई फाइव वाई से करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थर्टी फाइव वाई प्लस में हमारे पास है एटीन वाई इक्वल में है eleven thousand four hundred. Friends अब लिखेंगे twelve thousand two hundred fifty, thirty five में से एटीन माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सेवनटीन वाई इक्वल्स टू है वन वन फोर जीरो जीरो। अब जो ये सेवनटीन वाई है इसको हम इक्वल के दूसरी तरफ भेज देंगे तो ये हो जाएगा प्लस का, और जो ये है ये इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड इसको हम इक्वल के साइड ले आएंगे तो ये माइनस का हो जाएगा। तो friends twelve thousand two hundred fifty minus eleven thousand four hundred equals to seventeen Y, इसमें से इसको माइनस करेंगे eight fifty equal to seventeen Y, Y की वैल्यू आ गई हमारे पास eight hundred fifty by seventeen, इसको कैंसिल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फिफ्टी, तो वाई की वैल्यू हमारे पास आ गई है फिफ्टी। अब हम निकालेंगे एक्स की वैल्यू। एक्स की वैल्यू फ्रेंड थर्ड इक्वेशन से निकाल लेंगे हम, लाइन लगा लेते हैं। तो थर्ड इक्वेशन है हमारे पास one thousand seven hundred fifty minus five Y divide by three. तो अब हम इसमें वाई की वैल्यू पुट कर देंगे, seven hundred fifty as it is minus five, Y की वैल्यू है फिफ्टी डिवाइड बाय थ्री, सोल्व करेंगे सेवन हंड्रेड फिफ्टी, यहाँ पे आ जाएगा माइनस फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, एक ज़ीरो डिवाइड बाय थ्री, और x की वैल्यू ये है हमारी x की value, x will be equal to seventeen hundred fifty में से टू हंड्रेड फिफ्टी माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा fifteen hundred divide by three, three इसको काटेंगे x equal to five hundred. तो जो कॉस्ट थी, कॉस्ट ऑफ वन बैट, एक बैट की जो कॉस्ट थी वो आ गई हमारे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़।
और जो कॉस्ट ऑफ वन बॉल, एक बॉल की जो कॉस्ट थी वो आ गई हमारे पास फिफ्टी रुपीज़। अब हम करेंगे इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट नहीं है फ्रेंड्स, ये फोर्थ पार्ट है, थर्ड क्वेश्चन का फोर्थ पार्ट। चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। Let the fixed charge, friends मैं आपका क्वेश्चन समझाना भूल गया। फिक्स्ड चार्ज एक्स मान लेते हैं। देखिए, the taxi charges in a city consist of a fixed charge together with the charge for the same distance covered for a distance of 10 kilometre. एक टैक्सी द्वारा निर्धारित किया गया चार्ज जिसको हम एक्स मान रहे हैं, वो एक बार डिस्टेंस 10 कवर करता है, अदर चार्ज जो है वो ten distance, 10 kilometre distance cover करता है, और जो फिक्स चार्ज है वो, वो हमें पता नहीं है, वो हम एक्स मान रहे हैं। The charge paid is 105 rupees, और जो चार्ज पे किया गया है वो एक सौ पाँच रुपये है for the journey of 15 kilometre, 15 kilometre की जर्नी के लिए। The charge is rupees 155, 15 kilometre की जो जर्नी है उसके लिए एक सौ पचपन रुपये चार्ज है। And the fix charge, find the fix charge, उसका फिक्स चार्ज निकालना है और ये भी फाइंड करना है कि एक person, how much does a person have to pay for travelling a distance fifteen twenty five kilometre. एक पर्सन जो 25 किलोमीटर ट्रैवल करता है उसको कितना पे करना पड़ेगा। तो फ्रेंड फिक्स चार्ज मान लिया एक्स और लेट द अदर चार्ज, जो बाकी चार्ज है उसको मान लेते हैं वाई। पहली कंडीशन है हमारे पास एक्स, फिक्स चार्ज जो है उसके पास एक्स है और अदर चार्ज क्या है टेन वाई, और अदर चार्ज नहीं, डिस्टेंस क्या है टेन वाई, और पेमेंट कितनी की उसने वन हंड्रेड फाइव रुपीज़। ये हमारी होगी इक्वेशन 1। कंडीशन सेकंड क्या है, एक्स फिक्स चार्ज क्या है एक्स, डिस्टेंस कितना कवर किया उसने प्लस फिफ्टीन वाई, कितने रुपीज़ 155। ये होगी हमारी सेकंड इक्वेशन। फ्रेंड्स इन दोनों इक्वेशन से थर्ड, इनमें से थर्ड इक्वेशन बनाएंगे और इसको सब्स्टिट्यूशन मेथड से सोल्व करेंगे। तो थर्ड इक्वेशन मैं बना रहा हूँ, फर्स्ट इक्वेशन से बनाता हूँ मैं थर्ड इक्वेशन। यहाँ पे X will be equal to one hundred five minus ten y. ये होगी हमारी गाइस थर्ड इक्वेशन। जो टेन वाई था इसको मैंने इक्वल के दूसरी साइड भेज दिया तो ये माइनस का हो गया। तो जो ये थर्ड इक्वेशन है इसको मैं सेकंड इक्वेशन में पुट करूँगा। Put equation third in equation second. Equation second क्या है, x plus fifteen y equals to one hundred fifty five. तो इसमें एक्स की वैल्यू पुट करेंगे one hundred five minus ten y plus fifteen y equals to one hundred fifty five. तो इसको सोल्व करेंगे, वन जीरो फाइव टेन, फिफ्टीन में से टेन माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा प्लस का five y equals to one hundred fifty five. और जो ये वन हंड्रेड फाइव है इसको हम इक्वल के दूसरी साइड भेज के माइनस कर देंगे। Five y equals to one hundred fifty five minus one zero five. Five y equals to इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा फिफ्टी। तो वाई की वैल्यू निकाल लेंगे फिफ्टी बाई फाइव, कैंसिल करेंगे टेन आएगा, वाई की वैल्यू हमारे पास आ गई टेन। और अब निकाल लेंगे एक्स की value, put y is equal to ten in equation third. Equation third क्या है, x equal to one zero five minus ten y. X equal to one zero five minus ten, y की वैल्यू क्या है ten. X equal to one zero five minus ten को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड आ जाएगा। और तो हमारी एक्स की वैल्यू हो गई वन हंड्रेड फाइव में से हंड्रेड माइनस करेंगे फाइव, तो हमारी एक्स और वाई की वैल्यू आ गई है x equals to five and y equals to ten. और अब जो एक सेकंड कंडीशन थी हमारे पास उसमें था एक पर्सन कितने किलोमीटर चल, पच्चीस किलोमीटर उसने डिस्टेंस ट्रेवल किया तो उसका चार्ज क्या होगा, किस उसको कितना पे करना पड़ेगा। तो फिक्स चार्ज मान लेते हैं एक्स प्लस कितना डिस्टेंस उसने कवर किया twenty five kilometre, twenty five y. तो एक्स की वैल्यू क्या है five plus twenty five, y की वैल्यू क्या है टेन। सोल्व करेंगे फाइव प्लस मल्टीप्लाई करेंगे two fifty is equal to two hundred fifty five. यह आ गया गाइज हमारा आंसर। यह था फ्रेंड्स हमारा थर्ड क्वेश्चन का थर्ड और फोर्थ पार्ट।